नमस्कार, सुनननास किचिर में आपका स्वाधत है, आज हम आपके लिए लेके आए हैं रेसिपी, बैगन का एक स्नाक्स जिसे बेगु ही कहते हैं, या बैहनी कहते हैं, इंग्रेडियेंट्स हैं, हमने एक स्मॉल साइज के बैगन को पतले पतले लंबाई से काट लिया है, फ हाफ टेबल स्कुन, नमक ले लिया है, हाफ टेबल स्कुन, जीरा तथा धनिया पॉडर, दोनों को हम ले खाफ हाफ टेबल स्कुन लिया है, लाल मिर्च पॉडर, हाफ टेबल स्कुन, खाने वाला जो सोडा होता है, वो सोडा हमने लिया है, वान पोस टेबल स्कुन, तथा बेसन हमने ले लिया 100 ग्राम अब हम इसके बैटर को बनाएंगे हमने लगभग 100 ग्राम बेसन ले लिया खाने वाला जो सोडा होता है मीठा सोडा वो हमने ले लिया अब हम इसमें कुर्कुरी बनने के लिए इसमें हम थौडा सा जो हमने मास के लिए अब बिलखे ले लिए भी आव पेबल श्पून हैं तोर दो वैसमें पोड़ी आप व्याग तेम जी राल वाक्त रए के लिए काला जीरा अब हम इसमें कुरकुरी बनने के लिए इसमें हम थोड़ा सा जो हमने मास्टर वाल 6-8 टेबल स्पून गरम होने के लिए ये दे दिया है कडाई में ये गरम तेल हम थोड़ा सा बैटर में फानी मिलाने के पहले उस बेशन में मिक्स कर देंगे इससे जो है आपका जो स्नैक्स है वो बहुत ही अच्छा खास्ता गुरकुरा बनता है ये देखी एकड़म खास्ता बलने के लिए हमने थोड़ा सा गरम देल इसमें मिक्स कर दिया हम थोड़ा थोड़ा पानी से पूरे मसाले के साथ बेशन को अच्छा से मिक्स करेंगे काफी अच्छा से आप इसको फेटें ताकि साड़ा मसाला जो है वो मिक्स हो जाए कहीं भी कोई गाठ ना बने जितना अच्छा से आप फेटेंगे आपकी यह बैगनी का है बैगन का जो स्नाक्स है बेगुनी और बैंगनी यह उतना ही अच्छा एक दम फूल जाएगा तथा खुर्खुरे बनेगा इसको बहुत अच्छा से आप इसको पेट ले ओ देखिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी देके इसको बना रहा है ताकि मेरा जो बैटर यह बहुत थीक ना बन जाए। बहुत थीक ताथा, ना ही बहुत पटला बन जाए। हम और थोरा सा पानी मेलाइगे। तभी भी आप एक साथ ज़ाधा पानी इसमेर ना मिलाएं। थोड़ा थोड़ा करके पानी बेठते जाएenteぇ। तो था बैटर को मिक्स कटते जाए यह देखिए अच्छा से यह मिक्स हो जा रहा है यह लगभब मेरा बैटर बनके तयार है तेल भी मेरा गरम हो चुका है अब बैगन पतला करके काट के रखते हैं उसको इस बैटर में दीड करके दोनो साइड से फिर हम इसको तेल में प्राइ कर लेंगे मिडियम फ्लेम में यह दिखिए एपने एक दे दिया है इसको हम गुल्डेन ब्राउन होने तक प्राइ करेंगे और ही एक हमने डाल दिया इसको आप साम में लाई के साथ खा सकते हैं इसको आप सॉस के साथ या किसी भी चक्नी के साथ सर्फ करे देखिए एक साथ बन गया है दूसरे वाले को भी हम पलट देंगे इसको आप अब भी फ्लेम बहुत जादा करके मत पकाईएगा तो आपका जो है बाहर से यह जल जाएगा लेकिन अंदर जो बैगन वाला पार्ट है वो कच्छा ही रह जाएगा यह लांस्ट वाला इसको भी हम निकाल लेंगे एक एक करके हम सारा बैगन ऐसे ही फ्राइ कर लेंगे अगर आपको हमारी रेसिटी अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें तथा सब्क्राइब करें धर्नवाद जो लेके रहरर बैगना यॉवाद